Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं मेरे गार्डन में आपको लेके चलती हूँ और वहाँ आपको कौन से plant के बारे में बताऊँगी और क्या दिखाऊँगी। आप देखिए, ये plant बताएं आप किसका है और इसमें देखिए कितनी फ्लावरिंग भी हो रही है। तो इस plant, ये plant जहाँ जिस घर में लगा होता है तो वो बहुत ही शुभ होता है। उस घर में हमेशा खुशहाली आती है, कोई परेशानी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो इस plant का नाम वैसे हम लोग तो कहते हैं सेंट मुरैया, तो इसे कई नामों से जाना जाता है क्योंकि इसके flower जो होते हैं उसमें ऑरेंज की, ए, flower की खुशबू आती है, तो इसको ऑरेंज जैस्मीन भी कहा जाता है। और क्या आप जानते हैं कि ये plant क्यों और किस लिए आया है? तो मैं आपको बता दूं कि ये स्वर्ग से तीन plant आए हैं और तीनों बहुत शुभकारी हैं और बहुत कम केयर में चलने वाले plant हैं। तो उसमें फर्स्ट नंबर आता है जैस्मीन, ये ऑरेंज जैस्मीन, इसको मधुकामिनी भी कहते हैं, सेंट मुरैया भी कहते हैं। आपके देश में क्या कहा जाता है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और दूसरा plant होता है अपराजिता, जिससे, जिसके घर में वो plant होता है उसकी कभी हार नहीं होती है। तीसरा plant होता है हार सिंगार का। तो ये तीन plant स्वर्ग से उतारे गए हैं। तो इन तीनों plant को अपने घर में ज़रूर लगाएं, बहुत शुभ पौधे हैं और ये जिस घर में होते हैं उस घर में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, कोई नेगेटिविटी नहीं होती है। जैसे बहुत सी घरों में कहते हैं कि तमाम बागबानी होती है, तमाम आत्माएं उसमें आ जाती हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये पौधा बहुत अच्छा, बहुत शुभ होता है और ये बीज से भी तैयार हो जाता है, कटिंग से भी हो जाता है तैयार। और इसके flower तो इतने ज़बरदस्त खिलते हैं, कम केयर में लगने वाला plant है ये। ये इंडोर भी है और आउटडोर भी है। ये शाम होते के ही साथ इसमें इतने फूल खिलते हैं, इतने फूल खिलते हैं कि पूरे वातावरण को महका देते हैं, गली मोहल्ले को, पूरे बाग को, पूरे घर को, सबको इतना महका देते हैं। बहुत ज़बरदस्त इसकी खुशबू होती है, बहुत अच्छा लगता है। और ये गुच्छे और हज़ारों के तादाद में फूल खिलते हैं। ये इसकी खुशबू इतनी ज़बरदस्त होती है कि मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि साथ सारे वातावरण को ये महका देती है। अच्छा, हमारे यहाँ ये काफ़ी बड़ा एक plant लगा हुआ था तो वो पूरा ट्री हो गया था, बट उस पेड़ में जो बर्रैयाँ होती हैं ना, पीली पीली बर्रैयाँ होती हैं, उन बर्रैयों ने अपने बहुत से छत्ता बना लिए थे। मैं उससे बहुत परेशान रहने लगी थी।
तो इसको क्या किया, फिर मैंने पूरे पेड़ को ही कटवा दिया। फिर सोचा कि इसमें दोबारा से ये हो जाएगा, बट वो दोबारा नहीं हो पाया। फिर मैंने ये छोटा सा प्लांट लगाया। अब इसमें छोटे से प्लांट में इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है, कम केयर में चलने वाला है। मैं तो वैसे भी ऑर्गेनिक खाद बस वही डालती हूँ, गोबर खाद, बाकी बाहर की खाद बहुत ही कम डालती हूँ। हाँ, गमलों में ज़रूर डालती हूँ। तो ये देख लीजिए आपके सामने है और इसके पत्ते बिल्कुल मेहंदी के आकार के होते हैं, बहुत एकदम से ग्रीन होते हैं, बहुत शुभ पौधा होता है। तो इसको अगर आपके यहाँ गार्डन नहीं है तो अपने लान में लगा सकते हैं, लान भी नहीं है तो अपने टेरेस पर लगा सकते हैं, गमले में लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। और इसके फूल तो चिड़ियों को, तितलियों को बहुत पसंद आते हैं। जिस जगह ये प्लांट होता है वहाँ चिड़ियाँ, तितलियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं। तो ठीक है फ्रेंड, अगर आपको Sakhi garden की ये गार्डनिंग पसंद आती है तो Sakhi garden चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और आप अपना ढेर सारा ख्याल रखें। फिर मिलेंगे आपके साथ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।